नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक सवाल का जवाब जानेंगे और काफ़ी सारे पीएफ मेंबर्स इस सवाल का जवाब जानना चाहते हैं। वो सवाल यह है कि हमारे पास बैंक अकाउंट की पासबुक या चेक नहीं है तो पीएफ क्लेम करते समय बैंक अकाउंट को वेरीफाई करवाने के लिए हम कौन से डॉक्यूमेंट का फोटो अपलोड करें, क्या हम bank statement का फोटो अपलोड कर सकते हैं? तो आज के इस वीडियो में हम इसी सवाल का जवाब डिटेल में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अभी से कर दीजिए लाइक और चैनल को भी कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलते रहेगी। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि जब हम ऑनलाइन क्लेम करते हैं तो ऑनलाइन क्लेम करने पर हमें बैंक अकाउंट को वेरीफाई करवाने के लिए बैंक अकाउंट की पासबुक या चेक की फोटो को अपलोड करना पड़ता है। उस बैंक अकाउंट की पासबुक या चेक की फोटो जिस बैंक अकाउंट को हमने अपने पीएफ अकाउंट में लिंक किया है। लेकिन अब यहाँ पर काफी सारे पीएफ मेंबर्स के साथ ये परेशानी आती है कि ना तो उनके पास बैंक अकाउंट की पासबुक होती है और ना ही उनके पास चेक होता है। तो ऐसे में पीएफ मेंबर्स का सवाल यह आता है कि अगर हमारे पास बैंक अकाउंट की पासबुक और चेक नहीं है तो जब हम पीएफ क्लेम करेंगे तो पीएफ क्लेम करते समय बैंक अकाउंट को वेरीफाई करवाने के लिए हम कौन से डॉक्यूमेंट की फोटो को अपलोड करें, क्या हम bank statement के फोटो को अपलोड कर सकते हैं? तो अगर बात करें कि पीएफ मेंबर्स के पास पासबुक या चेक नहीं है तो पीएफ मेंबर्स पीएफ क्लेम करते समय कौन से डॉक्यूमेंट का फोटो अपलोड करें या फिर वो पीएफ मेंबर्स bank statement का फोटो अपलोड कर सकता है या नहीं? तो इस सवाल का जवाब यह है कि पीएफ क्लेम करते समय सिर्फ और सिर्फ बैंक पासबुक या चेक का फोटो ही अपलोड किया जा सकता है। इसके अलावा bank statement का फोटो अपलोड नहीं हो सकता। अगर आपकी प्रॉब्लम यह है कि आपके पास बैंक पासबुक या चेक नहीं है तो आप अपनी बैंक में जाकर पासबुक ले सकते हैं या फिर चेकबुक इशू करवा सकते हैं। इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं है। अगर पीएफ क्लेम करते समय आप bank statement का फोटो अपलोड करते हैं तो आपका क्लेम रिजेक्ट हो जाएगा या फिर आपका क्लेम सेटल भी हो सकता है। लेकिन मैं आपको कोई भी गलत जानकारी नहीं बताऊंगा। तो आप bank statement का फोटो अपलोड करें और आपका क्लेम रिजेक्ट हो, इससे अच्छा तो यह है कि आप बैंक जाकर बैंक पासबुक या चेकबुक ले लें और इन दोनों डॉक्यूमेंट में से किसी भी एक डॉक्यूमेंट का फोटो अपलोड करें और पीएफ क्लेम रिजेक्ट होने के चांसेस को कम करें। बाकी आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो के जरिए बताई गई जानकारी आपको पसंद आई होगी और ये वीडियो भी आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।